असलाम वेकूम डॉक्टर विल्मार्श वावे जर्मिन की जानिप से सेहत का पेगाम आप देख रहे होमियो ऑनलाइन सीजन थ्री और मैं हूँ आपका मैजबान अली इमाम जी हाँ आप हमारा ये प्रोग्राम हर महीने शौबे की यूटीब चैनल और फेजबुक पेच पर देख पाते हैं हमारी हमेशा से ये कोशिश रही है कि हम होमियो पैटिक के हवाले से मुस्तनत और एहम मालूमात आप तक पहुंचाएं और आज का जो मौजू है वो इंतहाई इंपॉर्टन है कॉलिस्टरॉल, सहतमन चिकनाई और टीशू सॉल्ट और साथ साथ मैं आपको रमजान मुबारक की मुबारक बात भी देना चाहूंगा श्वाबे पाकिस्तान की तरफ से, डॉक्टर हमाई साथ जो हमारे इंतहाई मौजज़ डॉक्टर मौजूद है, इलाही बग्स साथ उनकी तरफ से और जो के टॉपिक है वो कॉलिस्ट्रॉल सिहतमन चिकनाई है और टीशू सॉल्स है कॉलिस्ट्रॉल के खून में मौजूद की जरूरी है डॉक्स साथ लेकिन अगर खून को मकमल तोर पर कॉलिस्ट्रॉल से पाक कर दिया जाए तो क्या हो, यह सवाल जब मैंने पढ़ा तो मुझे भी बड़ा इंटरस्ट पैदा हो गया कि आपसे कुछ इंतिहाई एहम मालूमात सुनने को मिलेगी इंशालला बैश्यक हम मुख्तलिफ मीडिया के हवाले से डॉक्टर्स की एडवाइसिस के हवाले से यह बाते सुनते रहते हैं और हमने देखा भी है कि अमुमी तोर पर कॉलिस्ट्रॉल के हवाले से कॉलिस्ट्रॉल की मुख्तलिफ अक्साम है जिसमें बैड कॉलिस्ट्रॉल को नाम दिया जाता है इस हवाले से जो नतीज़तन एडवाइस मिलती है वो यह है कि आप चिकनाई का इसे माल छोड़ ठीक है अब अगर फर्स कीजिए कि हम कॉलिस्ट्रॉल के उपर पहरे देख लेते हैं कि कॉलिस्ट्रॉल का काम क्या होता है कॉलिस्ट्रॉल के मैं यहां पर सिफ एक दो चीदा-चीदा से काम बताऊंगा एक तो यह है कि बहुत एहम किसम के हार्मून्स खास तर पर इस्ट्रोजिन और टेस्ट्रोजिन यह हार्मून्स बनते ही कॉलिस्ट्रोल से हैं ठीक है. इसका मतल 버 videos यह है कि हमारे तोनो जैंडर्स के अंदर estrogen के हभाले से अचे इस्टरोजिन के ते स्थीर्सयोन के हभाले से हमारी जिंद absolutely जिंदिगी का जो एक cycle है वो खासा इस उस पर इनसार करता है ऐसे सुरत पर कार्टन को free कर दिये जाए दूसरा काम इसका क्या हो अगर कॉलिस्ट्रोल ना हो पहला इसमें पिर एक सवाल उपड़ता है कि कॉलिस्ट्रोल करता क्या है जो जिसकी मौजूदगी जरूरी है अगर हम अपनी ब्लड वैसल्स का जाइजा लें तो हमारे इस खून में दौड़ने वाला कॉलिस्ट्रोल बुनियादी तौर पर हमारी खून की बारीक और मोटी नालियों के रिपेरिंग के काम आता है यह वो गम है यह वो सेमिंट है यह वो एक लुगदी है जो के कहीं पर खुराश आ जाए तो वहां पर अपना लेयर बनाएदी ठीक है बनियादी तौर पर यह काम है जहां जहां खराशें ज्यादा आएंगी उतना ही सिगनल्स ज्यादा जाएंगे और हमारे जिस खून में कॉलिस्ट्रोल की मिगदार बढ़ती चली जाएए ठीक है इसका मतलब यह हुआ कि बनियाद इसकी यह है इसके बढ़ने की के हमारे जिसम में खून की नालियों में खराशें अगर नहीं होगी तो कॉलिस्ट्रोल भी का किरदार कम से कम होगा और कॉलिस्ट्रोल की मिगदार भी कम से कम रहीए अब दूसरी तरफ आ जाएए कि यह कॉलिस्ट्रोल हमें क्यों बढ़ता है आम तोर पर यह कह जाता है कि हम चिकनाई का इस्तमाल करते हैं तो उसकी वज़ा से कॉलिस्ट्रोल बढ़ता है जबके चिकनाई के हवाले से हम उस तफसील में नहीं जाते जिस जिक्केकिस किसम की खखनाई वहें नुक्सान देती इस हमारे से बहुत कमजोर शवाइद हैं कि एनिमल प्रोडक्ट से मिली हुई खखनाई हमारी जिसम में कोलिस्टोल को बढ़ाती है लेकिन ये शफाइद बहुत ज्यादा है कि गुड कॉलिस्टॉल को बढ़ाने में तिल, अलसी, अखरोट और तिगर और ऐसे जराय हैं जिससे के हम जब कॉलिस्टॉल हासिल करते हैं तो गुड कॉलिस्टॉल में फायदा होता है और वो हमारी रिपेरिंग में भी फायदा द इस उनको चाहिए कि वो अपने ख्ल कनालीओें उने भालिवानाई का का कि झार नाज क्यू राज कराने की कोशिक क стен आखिए तिक उन की रेपैरिंग की जरूत ही पेशना है ठीक है जिसमें हम कहते हैं कि हमारी खुन की ना लिया हम 50% काम कर रही है 50% नहीं कर रही है कोलिस्ट्रोल की वज़ा से स्टंट लगाना पड़ना है यह सारी चीज़े करने पड़ते हैं तो यहां पर यह बखोगी है दूसरी एक बात जो वाज़ा कर दूँ के जो कुछ हम यहां गुफ्तुग कर रहे हैं कि तवला चीज से कॉलिस्ट्रोल नहीं बढ़ा है इसका मतलब यह हर्गी से नहीं लिया जाएगा कि आपको तमाम सी चिकनाईया खाने का लाइसंस मिल गया है मिल गया है ठीक है मौतात रहना होगा लेकिन हम आगे बढ़ेंगे तो इसको बताएं ठीक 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 डॉक साब सिहतमन चिकनाई से एक तो आविस्टी वही वहली बात है कि क्या मुराद है और कौन सी गजाओं से इसका हुसूल मुमकिन तबाम गजाएं जिन में चिकनाई है वो हमारे लिए कॉलिस्ट्रोल का सबब बन सकती है लेकिन हमने मोटे मोटे मैयार बना रखे है ठी तो उसके अंदर fatty acid बहुत ज्यादा होगी fat की मिगदार ज्यादा होगी saturated fat की मिगदार ज्यादा होगी ठीक है लेकिन जु स्वीडन की गाय है उसके अंदर देखा गया कि उसमें चिकनाई की मिगदार कम होगा है इसका मतलब ही हुआ कि सिर्फ मोटा सबब आप तसलीम कर लें ज़र आप गाये की गोश्ट ऐसा होता है तो ऐसा नहीं है हमें यह देखना होगा कि उस जानवर के अंदर चिकनाई के मिगदार केतनी है और वह भी सेचुरेटर अगर पोली अनसेचुरेटर और बोनो अनसेचुरेटर फैट की बात आएगी तो जो के हम वेजटबल आएल से समाल या मुझेटबल आईलिया मुक्तलिब किसम के मेवाजात में पाया जाता है उसकी बात करेंगे तो वो कॉलिस्ट्रोल को बढ़ाने का सबब नहीं बनती यह कम असकम हमारे पास उसके लिए मजबूत शवाहिद मुझूद नहीं तो इस तरह से हम उन्हें इस्तमाल कर सकते है बताने का मकसद सिर्फ यह है कि सिर्फ यह जानकर के कॉलिस्ट्रोल ना बढ़ जाए हम अपनी चिकनाईयों को अगर बिल्कुल खतम कर देंगे तो हमारे लिए रिपेरिंग का काम भी महदूत हो जाएगा ठीक है वो लोग जिनको 160 की मिकदार में टोटल कॉलिस्ट्रोल उससे नीचे चला जाए तो उनकी डैथ के भी इमकानात बढ़ जाते है चाही जाता है कि बढ़े वे कॉलिस्ट्रोल से मरने वालों की इतादाद कहीं कम है बहुत ज्यादा घड़ जाने वाले कॉलिस्ट्रोल से मरने वालों की इतादाद से तो इसलिए यह जरूरी है तेखें हर चीज़ में एक इतादाल बहुत जरूरी है कॉलिस्ट्रोल के मिकदार भी हमारे जिसम में बहुत जरूरी है हमें चाहिए कि मुख्तलिफ किसम की अशिया का इस्तमाल करें लेकिन वह चीज़ें जो के सैचुरेटेट हो, सैचुरेटेट से मुराद हमारी यहां पर यह है कि वो फैट जो कि जम जाती है ठीक है जिन में हाइडरेटेड एक प्रोसेस से गुजारने के बाद जम जाए उसका फाइदा क्यूं क्यूं इस्तमाल होती है उस भो भी में बताता चलों कि एक तो वो ट्रेस्ट अपना पर करार रखती है ठीक है दूसरा है कि उससे बनी हुई इसी चीज़े है शेल्फ लाइफ में ज्यादा ज्यादा अरसे तक कायम रह पाती है तो इसलिए आप दिखा होगा कि मिठाई की दुकानों पर या मुक्तलिक इसम की जो डीप फ्राइड की चीज़ें जो है वो इसी किसम के आईल में इस्तमाल होती है तीसरा बड़ा फैक् सेचुरेटड फैट की सुरत में हमारे जिसम में जम सकता है तो बात यहां पे नतीजा कायम कर सकते हैं कि वो तमाम तर चिकनाईया जो के हमारे जिसम में सेचुरेटड कंडिशन में जाए वो हमारे लिए मुजिर हो सकती है ठीक है ताहम वो चिकनाईया जो के ओमेगा-3 य तो उस सूरत में हमारे लिए नुकसान देगे लिए नुकसान देगे डॉकसाब इसी से सप्लिमेंटरी एक सवाल है जो हमारे हैं तो यूजिली बिल्कुली कहा जाता है कि जी स्टॉप कर दीजा आप बीफ और आपने बाहर के ममालिक की गायों का जिकर किया तो हमारे हैं की जो गाये हैं उसमें कितना यानि कि फैट का मिगदार और वो कितने क्या बिल्कुल जीरो कर देना चाहिए या कुछ उसका इस्तेमाल करना चाहिए बिल्कुल उस हार्ट की जो पेशेंट्स भी होते हैं देखे हमारे गाये के हवाले से जो जिबा की जाती है उसका कोई खास मायार खायम नहीं है देखना ये होगा कि ऐसा जानवर जिसमें फैट की मिगदार कम हो और अगर जिसे हम रूखा गोश्ट केते हैं तो उसकी सूरत में इससमाल करने पर कोई हर्ज नहीं है ठीक है लेकिन बात वहीं हा जाती है कि सिर्फ गोश्ट या इस किसम के परेज से हम इससे छुटकाना नहीं आसिल कर सकते बलके हमें चाहिए कि कुछ सहाथमन्द एक्टिविटीज भी अपने साथ हैं जारी रखें बिलकुर वह सहतमन्द एक्टिविटी एक तो फिजीकल एक्टिविटी हैं दूसरा यह के सबजियों का इस्तमाल है खास दौर पर कची सबजियों का इस्तमाल अगर हम करते रहेंगे तो उससे मिलने वाले न्यूट्रियर्स जो है वह उस फैट्स को जो कि हमारी जिसम के अंदर नु हमारी मेमरी से लेकर हमारी जिसम में पैदा आने वाले हर्मून्स इसका गहरा तालुक है हमारे खुराक में मौजूद फैट्स हैं वह फैट्स जो के नॉन सैचुरेटेड़ हों और हमारी जिसम में दाखल हों वह हमारे लिए फाइदा दे सकती हैं ऐसे लोग जो के पैथालोजिकल रिपोर्ट के मताबिक मुम्किन है कि आइडियल पैथालोजिकल रिपोर्ट रखते हो लेकिन उनकी आम सहथ बहतर नहीं होती चलने फिटने में जल्दी ठक जाना वगरा इस किसम की चीज़ें उनकी ज्यादा देखी गई है यह डॉक्सर आम तोर पर जो कलिस्टरॉल का एक लेवल होता है जिसको लोग बहुत ज़्यादा कंट्रोल नहीं कर पाते हैं और उसके लिए बड़ा ही परिशान रहते हैं तो उसके लिए क्या करना चाहिए उस सता को मतलब बरकरार रखने के लिए देखें सता को अबरकरार रखने के लिए एक तो यह हमें अपनी टाइट पर टाइट का जाहिजा लेना है कि हम कितने खुराक खाते हैं और उसमें फैट्स की मिगदार केतनी हैं और दूसरा हमने फिजिकल एक्टिविटी का जाहिजा लेना है वहां यहां पर भी फिजिकल एक्टिविटी बहुत माने रखती है अगर हम एक जिगा पर सिटिंग जॉब के अगर हैं बसरूफ हैं तो हमें कम असकम पंदरावी निट से लेकर और पौन गट्टे तक का टाइम निकाल लेना चाहिए कि जिसमें हम पैदल चलें या अपनी एक्टिविटी को बहाल रखें और इन तमाम उमूर जिसमें अभी गुफ्तुगू की इसको अगर हमने सेहत मन रखना है या बहाल रखना है तो इसमें होमियोपेथी और टिशू सॉल्ट का क्या करदार है बेशक टिशू साल्ट को अगर देखें हम तो बारा साल्ट जो कि सुशलर्क ने दिये है इन बारा साल्ट की अपनी एक खुसूसियत है कि ये सब के सब मेटाबॉलाइट्स के तौर पर काम करते हैं मेटाबॉलाइट्स को आम जबान में यूं समझ लीजिए कि सिस्टम में जो चीज जाइद है उसे ख़द कम करना और जो चीज कम है उसे जाइद कर देना या हमारे जिस्टिप्यूटेट्ट जो चीज है उसको इदर से उदर जरूरत के मताबिक पहला देना या कारा मत बना देना तो ये मेटाबॉलाइट्स का काम है और टिशू साल्ट का बुनियादी थियूरी इसी पर बेस करती है तो अगर हम बारा के बारा साल्ट भी अगर इस्नमाल करते हैं तो उस सूरत में हमें जहाएद फाइदा मिल जाता है सही और डॉक साब प्रोग्राम का वक्त अब तरनाम की जानेब है तो रमजान अलमबारत के शुरुआत है तो अब इसमें तो आपको पता है जो हमारा जो ओवराल जो एक पैटर्न रहता है खाने पीने का वो इंटारली चेंज हो जाता है और अफ़तार में इस तरह की यान देखें इस सिलसरे में मैं यह कहूंगा कि सब कुछ खाएं जो कोई भी सहतमन तरीके से बनाई गई है उसे इस्तमाल करें लेकिन मिगदार का ख्याल लगए मिगदार उतनी ही रहनी चाहिए जतनी एक वक्त के खाने में हम थोड़ा सा पेट खाली छोड़ देते हैं ठीक है इसमें भी हमने खाली छोड़ना होगा तो उसमें कोई ऐसा हर्ज नहीं है क्योंकि हमारे जैसम इस बात के लिए आमादा होता है कि वो कंस्यूम कर सके या उसको मेटाबलाइज कर सके तो उस सुरत में हमें कोई आर नहीं होगा और इसमें कोलेस्ट्रोन के बढ़ने या कम उसके मुज़रात का सामना करने की नोबत नहीं नहीं आईए बहुत शुक्रिया डॉक साब आपकी आमत का वक देने का नाजरीन इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम का वक्त अपने अक्तिताम को पहुंचता है होम्यो ऑंलाइन सीजन 3 आप देखने का बहुत शुक्रिया अप अपनी आरा और अपने सवालात जो हम तक जरूर आप भीजा करें उसका तरीकर गार यह है कि हमारे जो यूट्यूब चैनल है उसमें कमेंट बॉक्सर वहां पर आप अपनी चीज़ें लिक्स के भीज़ सकते हैं जो फेस्बू का आप लोग फॉलो करते हैं वहां पर आप मतालिक मुफीद मालूमात आप तक पहुंचाना है इस सोशल सर्विस के लिए शौब जर्मनी और पाकिस्तान में इनके एक्स्क्लोसिफ पार्टनर डॉक्टर हमीद जर्नल होम्यो प्राइवेट लिमिटर और दारुल अद्वियात की खिर्मात काबले कदर हैं मैं अपने म हजबान अली इमाम को इजाज़त दीजे खुदा हाफिज